दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आकर्ष आईएएस रिसर्च सेंटर पर। आज के एपिसोड में हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं इस एपिसोड को। दोस्तों, पहला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत में पहला भाषाई राज्य कौन सा था? तो मैं बता दूं, जब भारत स्वतंत्र हुआ पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, तो उसके बाद जो है भाषा के आधार पर राज्यों का गठन किया गया और पहला राज्य भाषा पर, भाषा के आधार पर जो है गठित हुई थी वो थी आंध्र प्रदेश। और दुनिया का सबसे बड़ा हीरा कौन सा है? दोस्तों, दुनिया का सबसे बड़ा हीरा कौन सा है? तो कलिनन है। दोस्तों, कलिनन जो है दुनिया का सबसे बड़ा हीरा है। भारतीय प्रधानमंत्री जिन्होंने भारतरत्न और निशान-ए-पाकिस्तान दोनों प्राप्त किया तो मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई ऐसे भारत के प्रधानमंत्री रहे जिन्होंने भारतरत्न भी प्राप्त किया और निशान-ए-पाकिस्तान। और पाकिस्तान का जैसे भारतरत्न है, भारत का भारतरत्न है, वैसे ही पाकिस्तान में निशान-ए-पाकिस्तान है। और ये दोनों जो है प्राप्त करने वाले एकमात्र भारतीय हैं, वो प्रधानमंत्री हैं, वो मोरारजी देसाई। एंड कंप्यूटर विज्ञान का जनक जो कहा जाता है वो किसे कहा जाता है? एलन ट्यूरिंग को कहा जाता है। लेकिन अगर फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाए तो चार्ल्स बेबेज को भी कहा जाता है। विश्व का पहला सिक्का कौन सा है? तो लिडियन सिक्का है। विश्व का पहला सिक्का मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो फर्स्ट कॉइन जो वर्ल्ड का जो है वो लिडियन सिक्का है। सबसे हल्की धातु कौन सी है? तो लिथियम जो है सबसे हल्की धातु है। जैसा कि आप देख रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से कि सबसे हल्की धातु जो है वो लिथियम है। क्या दुनिया का सबसे छोटा रेगिस्तान कौन है? तो कार्कॉस डेजर्ट कनाडा। दुनिया का सबसे छोटा जो डेजर्ट है वो कार्को कार्कॉस डेजर्ट कनाडा में है। Chairman राज्यसभा के अध्यक्ष होता है कौन है? Chairman राज्यसभा के अध्यक्ष कौन है? तो राज्यसभा के अध्यक्ष कौन है? तो उपराष्ट्रपति है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, उपराष्ट्रपति जो होते हैं वो राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं। NITI Ayog के अध्यक्ष कौन होते हैं? Who is the chairman of NITI Aayog? Then I can be able to say that Bharat के प्रधानमंत्री। भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन है, कौन थी? तो इंदिरा गांधी थी। भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो प्रतिभा देवीसिंह पाटिल थी। इस किस राज्य को भारत का चीनी का कटोरा कहा जाता है? मैं बता दूं उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश जो है भारत का चीनी का कटोरा कहलाता है। उत्तर प्रदेश जो है गेहूं के उत्पादन में सबसे आगे है दोस्तों। पश्चिम बंगाल जो है वो चावल के उत्पादन में सबसे आगे है पूरे भारत में। और जैसा कि आप जानते हैं उत्तर प्रदेश जो है सबसे ज़्यादा आमों आमों आम को उत्पादित करता है। ब्लड प्रेशर मापने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले यंत्र को कहते हैं रक्तदाबमापी यंत्र। और सुपर कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? तो सुपर कंप्यूटर का आविष्कार जो है सीमोर क्रे ने किया था। सीमोर क्रे ने जो है सुपर कंप्यूटर का और चार्ल्स बेबेज जो है वो कंप्यूटर का खोज किया था। एलईडी के का विस्तार रूप क्या होता है? तो प्रकाश उत्सर्जक डायोड होता है। दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र कौन है? तो दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र जो है भारत है। दुनिया का सबसे लंबा लिखित संविधान किसका है? तो भारतीय संविधान है। मेटल बल्बों के तंतु बनाने के लिए उपयोग किया जाता है टंगस्टन। दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। और ये आप वीडियो देख रहे हैं दोस्तों आकर्ष आईएएस रिसर्च।
सेंटर। चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।